दुनिया में कोविड संक्रमण एक बार फिर तेजी से बढ़ रहा है और ऐसे में सवाल उठने लगे हैं कि ओमिक्रॉन के साय में चीन में कैसे होगा विंटर ओलंपिक। पर सवालों के साथ विवाद और कई भी हैं। इस ओलंपिक को लेकर अमेरिका और चीन में फिर से तनातनी है। कोविड विवाद और बायकॉट के साथ कैसे होगा विंटर ओलंपिक का आगाज? कवर स्टोरी में इसी की चर्चा। दुनिया एक बार फिर कोरोना के नए वेरिएंट के संक्रमण की गिरफ्त में है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने अनुमान जताया है कि अगले डेढ़ से दो महीने में यूरोप की आधी आबादी ओमिक्रॉन की चपेट में आ सकती है। अमेरिका में संक्रमण के बाद अस्पताल में भर्ती होने वालों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। वहां एक लाख बत्तीस हजार लोग अस्पताल में भर्ती हैं। वहां के डॉक्टरों का अनुमान है कि आने वाले दो हफ्तों में मामले और बढ़ेंगे। भारत में भी संक्रमण तेजी से बढ़ा है। पिछले 24 घंटों में एक लाख अड़सठ हजार कोरोना के नए मामले सामने आए हैं। 277 लोगों की मौत हुई है। हांगकांग में भी बढ़ते संक्रमण के बीच पहले से ही कई पाबंदियां लगी हैं और कुछ वक्त के लिए नर्सरी और प्राइमरी स्कूल बंद कर दिए गए हैं। वहां की चीफ एग्जीक्यूटिव कैरी लैम ने घोषणा की है कि वहां 5 साल की उम्र के बच्चों का भी टीकाकरण किया जाएगा। वहीं हांगकांग के पड़ोसी चीन में लाखों लोग एक बार फिर लॉकडाउन में रह रहे हैं। वहां के आन्यांग में ओमिक्रॉन के 2 मामले आने के बाद 50 लाख की आबादी वाले इस शहर में लॉकडाउन लगा दिया गया है। राजधानी बीजिंग हाई अलर्ट पर है और ये सब हो रहा है चीन की जीरो कोविड टॉलरेंस पॉलिसी के तहत, क्योंकि चीन अगले महीने विंटर ओलंपिक की मेजबानी कर रहा है। और विंटर ओलंपिक का काउंटडाउन शुरू भी हो गया है और साथ ही शुरू हो गया है कोविड का संक्रमण भी। कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट के डर के बीच विंटर ओलंपिक्स 4 फरवरी से शुरू होगा। लेकिन चर्चा सिर्फ खेलों की ही नहीं है, कुछ और की भी हो रही है। विवाद की बात हम करेंगे, लेकिन फिलहाल सबसे बड़ा सवाल यह है कि चीन ओमिक्रॉन के साय में विंटर ओलंपिक गेम्स का आयोजन कैसे करेगा, उसने इसके लिए क्या तैयारियां की हैं। जायजा लिया बीबीसी संवाददाता स्टीफन मैकडॉनल्ड ने।
जब विदेशी एथलीट विंटर ओलंपिक के लिए बीजिंग पहुंचेंगे और अगर उनके इवेंट पहाड़ों में होते हैं तो वहां हाई स्पीड ट्रेन से यात्रा कर सकेंगे। और ऐसा इसलिए क्योंकि इनमें से कुछ ट्रेनें बबल व्यवस्था के तहत चलाई जा रही हैं।
Ladies and gentlemen, welcome to take this train.
और जल्द ही वो उत्तरी चीन के बेहद ठंडे सूखे इलाके से गुजरेंगे। यहाँ ट्रेन 350 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ती है।
North and taking in the views.
ये चीन का बेहद ठंडा इलाका है, लेकिन यहाँ बर्फबारी और बारिश दोनों होती रहती है, जिसका मतलब है कि विंटर ओलंपिक के लिए चीन को यहाँ आर्टिफिशियल बर्फ की जरूरत पड़ेगी।
Well, this is
तेजी चेंग है विंटर ओलंपिक के मुख्य स्टेशनों में से एक और यहाँ बहुत ठंड होती है। ये पूरा स्टेशन आम लोगों के लिए बंद कर दिया गया है। इसे बबल स्टेशन में तब्दील किया जा रहा है। सिर्फ विशेष ट्रेनों में ओलंपिक पास के साथ सफर कर रहे लोग यहाँ से आ जा सकते हैं। यहाँ पहुँचने के लिए कोविड टेस्ट और ट्रैवल हिस्ट्री की जांच की जाती है।
Well, here we are.
अब हम कॉनगिल के केंद्र में मौजूद हैं। ये पहाड़ों पर शीतकालीन ओलंपिक के आयोजन स्थलों में से एक है, लेकिन लोग कहाँ हैं? यहाँ लोग इसलिए नहीं हैं क्योंकि एक महीने में शुरू होने वाले खेलों की तैयारी की वजह से आसपास के स्की रिजॉर्ट्स को पहले ही बंद कर दिया गया है। वहां बड़े से हरे पर्दे के पीछे विजेताओं को सम्मानित किया जाएगा, मेडल दिए जाएंगे। और ऐसा लगता है कि यहाँ आम लोगों को आने की अनुमति नहीं होगी क्योंकि अभी तक टिकट की बिक्री शुरू नहीं हुई है और आगे भी इसकी उम्मीद नहीं है। तो स्टैंड में मौजूद दर्शकों में सरकारी कर्मचारी या फिर सेना के लोग या फिर ऐसे ही कई लोगों के होने की संभावना है। पूर्व चीनी ओलंपियन और टेनिस स्टार पेंग शुआई के एक पूर्वी चीनी नेता पर लगाए गए कथित आरोपों के विवाद के बाद अब विंटर ओलंपिक खेलों की मेजबानी कर रहे आयोजकों के सामने चुनौती इस बात की है कि वो इन खेलों को एक और विवाद से दूर रखें। इन आरोपों की वजह से चीन पर पहले ही काफी दबाव है, लेकिन आयोजकों को यकीन है कि खेलों के शुरू होते ही ये विवाद भी खत्म हो जाएगा और वो सफल विंटर ओलंपिक की मेजबानी कर सकेंगे।
और फिक्र सिर्फ कोविड की ही नहीं है, इस ओलंपिक के डिप्लोमेटिक बॉयकॉट का भी ऐलान अमेरिका समेत कई देशों ने कर दिया है। आरोप है कि चीन का ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड सही नहीं है। चीन पर आरोप है कि वो शिनजियांग में वीगर और अन्य अल्पसंख्यक मुसलमानों की बड़े पैमाने पर हत्याएं कर रहा है। हालांकि चीन इस आरोप से इनकार करता है। मानवाधिकार समूहों का कहना है कि तिब्बत और हांगकांग में चीन के दमन पर भी ध्यान देना चाहिए। और अमेरिका ने दो महीने पहले ही चीन का राजनयिक बहिष्कार कर दिया था, जिसका मतलब है कि अमेरिका अपने किसी अधिकारी को चीन नहीं भेजेगा। मानवाधिकार हनन के मामलों का हवाला देकर ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन और कनाडा ने भी अमेरिका के सुर में सुर मिलाया।
अमेरिकी एथलीट्स को हमारा पूरा समर्थन है, हम उनका हौसला बढ़ाएंगे, लेकिन अमेरिकी राजनयिक या हमारे सरकारी प्रतिनिधि इस आयोजन को सामान्य खेलों की तरह ही लेंगे और इसकी वजह है शिनजियांग में मानवाधिकारों का हनन और जुल्म सितम।
इधर चीन का आरोप है कि अमेरिका खेलों के बहाने राजनीति कर रहा है और वो भी इसका जवाब देगा।
अमेरिका के नेता न्योता भेजे बिना ही राजनयिक बहिष्कार को तूल दे रहे हैं। वो ये सब जानबूझकर कर रहे हैं। इसका मकसद राजनीति करना है। ये ओलंपिक चार्टर की भावना का अपमान है। वो बिना वजह राजनीतिक तौर पर उकसा रहे हैं। ये चीन के एक अरब से ज्यादा लोगों का भी अपमान है। अमेरिका का यही रुख जारी रहा तो चीन भी चुप नहीं बैठेगा।
और इस पूरे मामले में एक बड़ा विवाद तब जुड़ गया जब चीन की टेनिस स्टार पेंग शुआई ने चीन के पूर्व उप प्रधानमंत्री पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगा दिया। हालाँकि पेंग शुआई ने बाद में ऐसे किसी भी आरोप से इनकार किया। अब सवाल यह भी उठ रहा है कि बायकॉट का असर किस हद तक होगा। ईस्ट एशिया मामलों के जानकार सीन कॉटन का कहना है कि इन सब के पीछे राजनीति है।
People watch the Olympic Games not to see which dignitaries are there,
इसे होने दीजिए। ओलंपिक खेलों को देखने वाले लोग ये नहीं देखते कि किस देश से कौन सी हस्ती आई है।
uh, and it's for the president of World Athletics, Lord Coe, described the meaningless.
उनकी दिलचस्पी खेलों को देखने में होती है। यही वजह है कि वर्ल्ड एथलेटिक्स के प्रेसिडेंट ने कहा है कि इस बहिष्कार का कोई मतलब नहीं है, लेकिन ये बहिष्कार चीन और अमेरिका और उसके सहयोगियों के बीच नए समीकरणों का एक प्रतीक ज़रूर है।
However, it is actually a symbolic underlining of new dynamic between the US and its allies and China and Xi Jinping.
शी जिनपिंग साल 2012 से सत्ता में हैं और पहले के तमाम चीनी राष्ट्रपतियों की तरह उनके लिए राष्ट्रपति बनने की कोई लिमिट भी नहीं है।
Xi Jinping has been in power since 2012, and unlike other Chinese presidents, there are no term limits time in office.
उन्होंने सारी शक्तियाँ अपने हाथ में ले ली हैं और वे बेहद ताकतवर नेता बन गए हैं।
He has concentrated power himself.
अमेरिका और उसके सहयोगी शिनजियांग में मानवाधिकारों के हनन और अभी हाल ही में हांगकांग के घटनाक्रम पर अपना ऐतराज ज़ाहिर करना चाहते हैं।
He has become a very strong authoritarian leader, and the US and its allies underline their unhappiness with human rights violations in, in Xinjiang and most recently Hong Kong.
रहा सवाल इस बात का कि क्या चीन इस बहिष्कार का जवाब देगा, तो मैं कहूँगा इन खेलों पर सबसे बड़ा खतरा तो कोविड का है।
Will Beijing retaliate to this boycott? Well, I would say the biggest challenge over these games is actually COVID.
खेलों पर सबसे बड़ा असर बहिष्कार का नहीं बल्कि कोविड का होगा।
Already there's about 14 million Chinese people.